Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में आप सबका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं हमारे SANKALP BATCH का पहला चैप्टर, पहला लेक्चर है उसका भी आज, और हमारा पहला चैप्टर है SIMPLIFICATION। ठीक है, शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं। डायरेक्ट लिंक्स सामने आपकी स्क्रीन पर हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो ये है हमारे वो टॉपिक जो कि हम SIMPLIFICATION में कवर करने वाले हैं और इन टॉपिक्स में से हम पहले दो टॉपिक्स कर चुके हैं। सो ये रहे वो टॉपिक्स जो हम आज कवर करने जा रहे हैं। इन सब टॉपिक्स को हम वन बाय वन कवर करेंगे।
तो स्टार्ट करते हैं पहले टॉपिक्स के साथ, फाइंडिंग स्क्वायर नियर टू 50। सबसे पहली चीज़ इसमें याद रखने वाली है कि थर्टी नाइन से लेके नाइन्टी नाइन तक जितने भी नंबर होंगे उनका स्क्वायर जो भी आएगा वो हमेशा चार डिजिट्स का होगा। जैसा कि एग्जांपल में देख सकते हैं आप, थर्टी फाइव का आ रहा है वन टू टू फाइव, जो कि चार डिजिट नंबर है। नेक्स्ट चीज़ हम देखते हैं कि इसमें बेस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ पर आप खास ध्यान रखना। इसमें दो किस्म के बेस हैं, कंपैरिजन बेस, एडिशन और subtraction base. Comparison base near to fifty में फिफ्टी ही है, एडिशन और सब्ट्रैक्शन बेस नियर टू फिफ्टी में ट्वेंटी फाइव है। ये क्या चीज़ें हैं इसके बारे में आपको आगे पता चलेगा। सबसे पहले एग्जांपल लेते हैं फोर्टी नाइन का स्क्वायर। स्टेप वन क्या होगा, हमें पता है कि फोर्टी नाइन के स्क्वायर के चार ही डिजिट होंगे, हम चार डैश मार देंगे। ये स्टार्टिंग के लिए है सिर्फ, आगे जाके आपको डैश मारने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चार हमने डैश मार दिए चार डिजिट्स के लिए। स्टेप टू क्या है, हम देखेंगे कि फोर्टी नाइन फिफ्टी से कितना बड़ा या छोटा है, तो फोर्टी नाइन फिफ्टी से एक छोटा है। तो स्टेप थ्री में क्या करेंगे, वो जो गैप आया है एक, हम उसी का स्क्वायर लेंगे जो कि वन ही होगा, और हम उसको इन चार डिजिट में से लास्ट के दो डिजिट में भर देंगे। याद रखना स्क्वायर जो भी होगा, जितना भी होगा, सिर्फ दो ही डिजिट भरे जाएंगे और वो भी लास्ट के दो डिजिट भरे जाएंगे। ठीक है, अब स्टेप फोर हम देखते हैं कि वही चीज़ है, गैप कितने का है, एक का गैप है और ज़्यादा है या कम है, तो कम है। फोर्टी नाइन जो है फिफ्टी से एक कम है। तो हम क्या करेंगे, जो मैंने आपको बताया था सेकंड बेस जो एडिशन और सब्ट्रैक्शन का जो कि ट्वेंटी फाइव था, ट्वेंटी फाइव में वन माइनस कर लेंगे। ट्वेंटी फाइव में हमने वन माइनस क्यों किया, प्लस क्यों नहीं किया, क्योंकि फोर्टी नाइन जो है फिफ्टी से कम है। अगर फोर्टी नाइन फिफ्टी से ज़्यादा होता तो हम ट्वेंटी फाइव में प्लस करते। ट्वेंटी फाइव में वन माइनस करेंगे, हमारे पास ट्वेंटी फोर आ जाएगा, वो हम बाकी बची दो स्पेसेस में लिख देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा फोर्टी नाइन का स्क्वायर इज टू फोर जीरो वन। एग्जाम्पल लेते हैं फोर्टी फोर के स्क्वायर की, सेम वैसे ही करना है। स्टेप वन में चार डैश मारे हमने चार डिजिट्स के लिए। स्टेप टू में हमने देखा फोर्टी फोर फिफ्टी से छः कम है, तो छः का स्क्वायर थर्टी सिक्स लास्ट की दो पोजीशंस में हमने रख दिया। स्टेप थ्री में हमने देखा कि छः कम है तो हम ट्वेंटी फाइव से छः माइनस करेंगे, ट्वेंटी फाइव से छः माइनस करते ही नाइनटीन आंसर आएगा और हमारा आंसर बन जाएगा फोर्टी फोर का स्क्वायर इज नाइनटीन थर्टी सिक्स।
अब जो मैंने ये आपको दो एग्जांपल्स कराई, आपने देखा सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ठीक है, और जो भी था पिछला वन का स्क्वायर वन ही था, तो उसमें कहीं पे भी कैरी नहीं आ रहा था। अब कुछ नंबर हैं जैसे ग्यारह का स्क्वायर होता है वन ट्वेंटी वन, इसमें अगर हम टू वन लास्ट के दो डिजिट में डाल दें तो हमारे पास एक कैरी आएगा वन का, उसको कैसे यूज़ करना है ये आपको मैं नेक्स्ट एग्जांपल में बताता हूँ। तो ये है हमारे पास third example which is thirty eight का स्क्वायर। वही करेंगे, चार डैश, लास्ट के दो डैश में हम देखेंगे कि थर्टी एट कितना कम है, थर्टी एट है फिफ्टी से बारह कम, और बारह का स्क्वायर आएगा वन फोर्टी फोर। लास्ट के दो में हम फोर्टी फोर भर देंगे और वन हम कैरी लिख देंगे, जो थर्ड पोजीशन है जिसको हम हंड्रेड पोजीशन भी कहते हैं, उस उधर हम वन कैरी रख देंगे। अब थर्टी एट जो है वो कम है, बारह कम है पचास से, तो पच्चीस में जब हम बारह कम करेंगे हमारे पास तेरह बचेगा। अब तेरह तो हमने ट्वेंटी फाइव में कम बारह कम करके ले आए, पर एक कैरी भी तो बचा है हमारे पास, वो कैरी हम थर्टीन में ऐड करेंगे, ठीक है। थर्टीन में ऐड करते ही वो बन जाएगा फोर्टीन और हमारे पास आंसर आ जाएगा थर्टी एट का square is one four one triple four. अब ये सब एग्जाम्पल्स थी जो कि फिफ्टी से नीचे थी। अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल करेंगे जो फिफ्टी से ऊपर है। तो फिफ्टी सेवन फिफ्टी से सात ऊपर है, वही चीज़ करेंगे, जो लास्ट के सात का स्क्वायर आ गया फोर्टी नाइन, तो वो हम लास्ट के दो डिजिट्स में भर देंगे। अब ऊपर है, अभी तक हम माइनस करते आए क्योंकि फिफ्टी से नीचे था, अब हम ट्वेंटी फाइव में प्लस करेंगे क्योंकि फिफ्टी से ऊपर है। कितना ऊपर है? सात ऊपर है। तो ट्वेंटी फाइव में जब हम सात प्लस करेंगे हमारे पास आ जाएगा थर्टी टू और हमारे पास आंसर आ जाएगा फिफ्टी सेवन का square is three two four nine. Next example लेते हैं, इसमें हमारे पास कैरी होगा क्योंकि सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर फिफ्टी से फोर्टीन ऊपर है और फोर्टीन का स्क्वायर होता है वन नाइन्टी सिक्स। जैसा मैंने आपको बताया जो स्क्वायर है वो सिर्फ लास्ट के दो डिजिट में ही भरा जाएगा, तो हम नाइन सिक्स लास्ट के दो डिजिट में भर देंगे और वन हम कैरी दे देंगे हंड्रेड पोजीशन के लिए। अब ट्वेंटी फाइव से फोर्टीन ऊपर हम ट्वेंटी फाइव में ऐड करेंगे तो थर्टी नाइन आ जाएगा हमारे पास, प्लस वो जो कैरी था वो भी तो ऐड करेंगे, थर्टी नाइन में वो कैरी ऐड करेंगे हमारे पास फोर्टी आ जाएगा और सिक्सटी फोर का स्क्वायर हमारे पास आ जाएगा फोर ज़ीरो नाइन सिक्स। बस यही सब कंसेप्ट थे finding square near to fifty के। अब हम नेक्स्ट चीज़ पर जाते हैं जो कि है finding square near to hundred, जिसकी रेंज होगी सेवेंटी सिक्स से वन ट्वेंटी फाइव के बीच। अब इसमें आपको एक चीज़ एक्स्ट्रा मैं और बता दूं, जैसा कि लास्ट में आपने देखा नाइन्टी नाइन तक तो फोर ही डिजिट थे, पर नाइन्टी नाइन के अबव यानी कि हंड्रेड से लेके वन ट्वेंटी फाइव तक जो हम पढ़ेंगे उन सब के फाइव डिजिट होंगे। जैसा फिफ्टी नियर टू फिफ्टी में कम बेसिस थे दो, वैसे ही नियर टू हंड्रेड में दो बेसिस हैं। नियर टू फिफ्टी में कंपैरिजन का बेस था फिफ्टी और नियर टू हंड्रेड में होगा हंड्रेड। नियर टू फिफ्टी में एडिशन और सब्ट्रैक्शन का बेस था ट्वेंटी फाइव, जबकि नियर टू हंड्रेड में एडिशन और सब्ट्रैक्शन का जो बेस है वो चेंज हो जाएगा, वो होगा नंबर इटसेल्फ। जैसा कि अगर हम नाइन्टी फोर का स्क्वायर निकालेंगे तो एडिशन सब्ट्रैक्शन का बेस भी नाइन्टी फोर ही होगा।
सो ये रही हमारी पहली एग्जांपल 97 का स्क्वायर। 97 अब 100 से 99 से पीछे है तो चार ही डिजिट होंगे। स्टेप टू में हम देखेंगे 97 कितना कम है 100 से, तीन कम है, तो तीन का स्क्वायर आ गया ज़ीरो नाइन, जो कि हम लास्ट दो डिजिट में फिल कर देंगे। स्टेप थ्री में मैंने आपको बताया कि एडिशन सब्ट्रैक्शन का बेस है नंबर इटसेल्फ, यानी कि इस बार जो थ्री माइनस होगा वो 97 से होगा, तो 97 से थ्री माइनस करेंगे हमारे पास आ जाएगा 94, 97 का स्क्वायर आ जाएगा 9409। अब नेक्स्ट एग्जांपल है 89 का स्क्वायर। 89 जो है 100 से 11 पोजीशंस कम है, तो 11 का स्क्वायर क्या होगा 121। अब मैंने आपको बताया लास्ट के दो, दो डिजिट में ही स्क्वायर फिल कर सकते हैं, तो हम वहाँ पे टू वन फिल कर देंगे। हंड्रेड पोजीशन पे वन कैरी ऑन आ गया। अब 89 आ गया नंबर इटसेल्फ, उसमें से हम 11 माइनस करेंगे क्योंकि 89 कम है वन हंड्रेड से, तो हमारे पास 89 माइनस इलेवन आ जाएगा 78। 78 में हम वन कैरी भी तो करेंगे, 78 में वन कैरी करते ही हमारे पास 79 आ जाएगा, वो हम बची हुई स्पेसेस में फिल करेंगे, तो 89 का स्क्वायर आ जाएगा 7921। अब ये सब एग्जाम्पल्स थी 100 से नीचे। अब हम नेक्स्ट एग्जांपल करेंगे 100 से ऊपर, और मैं सीधा आपको कैरी ऑन वाले ही बता रहा हूँ क्योंकि ये सेम चीज़ क्या रिपीट करते रहनी। तो हमने 121 लिया, 121 का स्क्वायर, अब ये 100 से ऊपर है, तो मैंने आपको बताया था 100 से ऊपर होगा तो पाँच, पाँच डिजिट होंगे। स्टेप वन में हमने पाँच डैश मार दिए। स्टेप टू आ गया हमारे पास कि 100 से कितना ऊपर है, 21 ऊपर है, और 21 का स्क्वायर क्या होगा 441। ये आपने लर्न किए होंगे फर्स्ट वीडियो में। अब 441 का 4 और 1 तो हमने लिख दिया लास्ट के दो दो जगहों पे, क्योंकि स्क्वायर हमेशा दो जगहों पे ही फिल होगा। जो बचा हुआ 4 था वो हमने कैरी दे दिया हंड्रेड पोजीशन पे। अब 121 में जब आप 21 ऐड करोगे आपके पास आएगा 142, क्योंकि नंबर इटसेल्फ में ही ऐड होगा। और ऐड क्यों होगा, क्योंकि 100 से ऊपर है। अब 142 में हम जब 4 कैरी ऑन ऐड करेंगे हमारे पास आ जाएगा 146। तो स्टेप थ्री के बाद हमारे पास 121 का स्क्वायर आएगा 14641। तो इसी के साथ हमारे नियर टू 100 के भी जो कंसेप्ट है, जो फाइंडिंग स्क्वायर के कंसेप्ट है, वो भी ख़त्म होते हैं। तो अभी तक हम अपने चार में से दो टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं, जो कि था finding squares near to 50 and finding squares near to 100। अब हम अपने थर्ड टॉपिक पे जंप करेंगे which is finding square root. अगर आपने पहली वीडियो ध्यान से देखी होगी तो आपको मैंने सबसे वीडियो स्टार्ट करते ही आ, सबसे पहली चीज़ आपको बताई थी यूनिट डिजिट। तो मैंने आपको ये भी बताया था उस वीडियो में कि यूनिट डिजिट किस किस के सेम है और उनको याद कैसे करना है, वो मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी। फिर भी एक बार फिर से ये रही आपके स्क्रीन पे वो नंबर्स जिनके यूनिट डिजिट जो हैं वो सेम है।
चलो अब इन नंबर का यूज़ करते हैं। सबसे पहली एग्जांपल है, हमें नाइन टू वन सिक्स का स्क्वायर रूट निकालना है। तो स्टेप वन में हम क्या करेंगे, हमें पता है सिक्स कब आता है जब हम फोर का स्क्वायर करें, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन में ही यूनिट डिजिट सिक्स आता है, या फिर हम सिक्स का स्क्वायर करें, सिक्स सिक्स आर थर्टी सिक्स, तो उसमें भी यूनिट डिजिट आपके पास सिक्स आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, स्टेप वन के बाद यहाँ लिख देंगे फोर और सिक्स। स्टेप टू में क्या करेंगे, आप नाइन टू वन सिक्स पे कॉन्सेंट्रेट करिए। आप देखोगे कि मैंने वन और सिक्स के नीचे एक अंडरलाइन की है। स्टेप टू यही है कि हम स्टेप टू में जो लास्ट के दो डिजिट होंगे, स्क्वायर रूट है तो दो डिज-, दो डिजिट्स छोड़ेंगे और क्यूब रूट है तो तीन डिजिट्स छोड़ेंगे। तो स्क्वायर रूट है तो हमने यहाँ पर दो डिजिट्स छोड़ दिए। अब हमारे पास नंबर क्या बचा, नाइन्टी टू। अब हमें एक ऐसा परफेक्ट स्क्वायर देखना है जो नाइन्टी टू के करीब हो पर नाइन्टी टू से बड़ा ना हो। हम सबसे पहले देखते हैं नाइन का स्क्वायर आ गया एटी वन, नाइन्टी टू के करीब है, नाइन के नेक्स्ट नंबर होता है टेन, टेन का स्क्वायर आ गया हंड्रेड, नाइन्टी टू के करीब तो है पर नाइन्टी टू से बड़ा है और कंडीशन कहती है कि नाइन्टी टू से बड़ा नहीं होना चाहिए। तो हम फोकस करेंगे एटी वन पे। एटी वन क्या है, नाइन का स्क्वायर होता है। तो जो बची हुई स्पेस थी, हमने फोर और सिक्स लिखा था पहले, फोर और सिक्स के आगे हम दोनों जगह नाइन लगा देंगे। अब हमारे पास इतना क्लियर है कि नाइन टू वन सिक्स जो है या तो नाइन्टी फोर का होगा, अ, स्क्वायर रूट, या तो नाइन, ओ, सॉरी, नाइन, या तो नाइन्टी फोर का स्क्वायर होगा या तो नाइन्टी सिक्स का स्क्वायर होगा। अब इन दोनों में से किसका होगा, अब हमें ये फाइंड करना है। इस चीज़ को फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारे पास एटी वन का स्क्वायर रूट आया था नाइन, उस नाइन का नेक्स्ट नंबर जो होगा यानी कि टेन, उसके साथ उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। नाइन को टेन के साथ मल्टीप्लाई करने पे हमारे पास आ जाएगा नाइन्टी। ठीक है, अब आपको कंपेयर करना है कैसे, नाइन्टी टू को नाइन्टी से कंपेयर करना है, यानी कि जो स्क्वायर रूट के अंडर जो हमारे पास नंबर आया है उस नंबर को हमने जो मल्टीप्लिकेशन करके नंबर आया उससे कंपेयर करना है। तो नाइन्टी टू को जब हम नाइन्टी से कंपेयर करेंगे हमें पता चल जाएगा नाइन्टी टू जो है नाइन्टी से बड़ा है। अगर नाइन्टी टू नाइन्टी से बड़ा है तो नाइन्टी फोर और नाइन्टी सिक्स में से जो नंबर है वो भी बड़ा वाला ही होना चाहिए। तो नाइन टू वन सिक्स किसका स्क्वायर, नाइन टू वन सिक्स का स्क्वायर रूट आ जाएगा नाइन्टी सिक्स। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि इसमें कन्फ्यूजन होती है। जब हम nine into ten, nine into ten ये वाले स्टेप तक तो सब लिख लेते हैं, सब पहुंच जाते हैं, नाइन इंटू टेन आप नाइन्टी कर दोगे, पर आप पेपर के time पे कंफ्यूज हो जाओगे कि नाइन्टी को नाइन्टी टू से कंपेयर करना था या फिर नाइन्टी टू को नाइन्टी से कंपेयर करना था। अगर हम नाइन्टी को नाइन्टी टू से कंपेयर करेंगे तो आप देखोगे कि नाइन्टी जो है नाइन्टी टू से छोटा है और छोटा देखते हुए हम नाइन्टी फोर को मार्क कर देंगे, जो कि हमारा आंसर गलत हो जाएगा।
इसीलिए इस चीज़ को भी याद रखने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ। आप सपोज कर लो ये जो अंडर रूट के स्क्वायर रूट के अंडर 92 है ये हो आप, और जो नाइन इंटू टेन करके जो नंबर आया है वो है शर्मा जी का बेटा। अगर आप शर्मा जी के बेटे से बड़े हो तो आप क्यों बड़े हो? क्योंकि ये जो 94 और 96 आए हैं इनमें से बड़ी वाली चीज़ आपको मिली है। अगर आप शर्मा जी के बेटे से छोटे हो तो क्यों छोटे हो? 94 और 96 में से जो छोटी वाली चीज़ आपको मिली है तभी आप शर्मा जी के बेटे से छोटे हो। तो ऐसी नॉनसेंस सी ट्रिक लगा के ही आपको ये चीज़ें याद रखनी होगी ताकि आप पेपर के time पे कंफ्यूज ना हो जाओ। ये आ गई next example, square root of three three one two four. Step one में आप देखोगे कि 4 कब आता है, जब हम 2 का स्क्वायर करेंगे क्योंकि टू टू ज़ा फोर, या फिर 8 का स्क्वायर करेंगे, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। स्टेप 2 में क्या करेंगे, हम लास्ट के दो डिजिट वैसे के वैसे ही इग्नोर कर देंगे। अब हमारे पास बचा है 331। अब हम देखेंगे कि 331 का नियरेस्ट स्क्वायर कौन सा है जो 331 को एक्सीड भी ना करे। तो हम अगर सोचेंगे तो देखें हमें पता चलेगा कि 324 जो है, जो कि 18 का स्क्वायर है, वो 331 के नियरेस्ट है और उसको एक्सीड भी नहीं करता। तो हम, अ, 182 या फिर 188 लिख देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा कि हमें इन दो नंबर्स में से फाइंड करना है कि एग्जैक्टली कौन सा वो नंबर है। हमने अभी अभी ये निकाला ना 18 का स्क्वायर होता है 324, तो हम 18 के नेक्स्ट नंबर को 18 के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। 18 और 18 इंटू नाइनटीन हमारे पास 342 आंसर आएगा। अब मैंने क्या बताया था, जो स्क्वायर रूट के अंडर है वो आप हो और 342 जो है शर्मा जी का बेटा है। आपको क्लियरली दिख रहा है कि 342 यानी कि शर्मा जी का बेटा जो आप हो वो शर्म, आप शर्मा जी के बेटे से कम हो। आपने हमेशा खुद को शर्मा जी के बेटे से कंपेयर करना है। आप जो हो शर्मा जी के बेटे से कम हो, यानी 331 जो है 342 से कम है। तो 182 और 188 में से जो नंबर होगा वो भी कम वाला ही होगा। और 33124 स्क्वायर रूट जब निकालेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 182। अब एक last example under root of 5929, इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। स्टेप 1 क्या है, हमने देखा यूनिट डिजिट 9 है, वो किस किस में आते हैं, 3 में आते हैं और 7 में आते हैं। स्टेप 2 क्या होगा, हम 2 और 9 को इग्नोर कर देंगे, हमारे पास बचेगा 59। स्टेप 3 क्या होगा, हमें एक ऐसा परफेक्ट स्क्वायर देखना है जो कि 59 के पास हो पर 59 से कम भी हो, जो कि होगा 49। 49 किसका स्क्वायर होता है, 7 का। इसके बाद हमारे पास अब नंबर आ जाएंगे 73 और 77।
अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, जो सेवन है उसको नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करना। सेवन इंटू एट हमारे पास फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। अब आपने जो रूट के अंदर है 59 उसको कंपेयर करना है 56 के साथ। तो 59 जो है 56 से बड़ा है, और अगर ये बड़ा है तो हमारे पास जो 73 और 77 में से बड़ा नंबर है वही हमारा आंसर है। तो under root of five nine two nine is seventy seven. इसी के साथ हमारा थर्ड टॉपिक भी ख़त्म हो चुका है। अब हम बढ़ेंगे फोर्थ टॉपिक की तरफ जो कि है क्यूब रूट। अब वीडियो जो कल मैंने करवाई थी, डे वन की जो वीडियो थी, उसमें आपको आपने देखा होगा क्यूब रूट भी क्यूब्स भी लिखे थे मैंने एक जगह, और मैंने ये भी बताया था कि बाकी सब क्यूब्स के यूनिट डिजिट सेम है, सिर्फ टू एट और थ्री सेवन के जो यूनिट डिजिट्स हैं वो इंटरचेंजेबल है। अब आप एक चीज़ नोट करेंगे, स्क्वायर्स में दो दो नंबर थे जिनके यूनिट डिजिट सेम आ रहे थे, जैसे फोर और सिक्स का सिक्स आ रहा था, थ्री और सेवन का नाइन आ रहा था, पर इसमें किसी का भी सेम नहीं आ रहा। टू थ्री सेवन एट का इंटरचेंज हो रहा है पर उनका भी सेम नहीं आ रहा। तो इससे आप एक चीज़ देख सकते हो, जो हमने स्टेप वन करते थे स्क्वायर्स में, यानी कि और फोर और सिक्स लिखते थे, वो चीज़ एलिमिनेट हो जाएगी क्योंकि एक ही नंबर आएगा। और जो हम स्क्वायर्स में सबसे लास्ट में जो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा प्रोसेस था कि हमारे पास दो नंबर बचते थे, फिर हम नंबर को नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करते थे एंड then हम कंपेयर करते थे, फिर जो भी नंबर आता था उससे हम अपना आंसर फाइंड करते थे। तो ये वाले पूरे स्टेप क्यूब के केस में एलिमिनेट हो जाएंगे। तो हमारा क्यूब जो है, अगर हमारा स्क्वायर रूट फाइंड करना हमारा स्ट्रॉन्ग है तो क्यूब हमारा अल्टीमेटली स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। अब ये कैसे करना है मैं आपको नेक्स्ट एग्जांपल में बताता हूँ। ये है हमारी पहली example, cube root of one five seven four six four. देखने में बहुत बड़ा नंबर लग रहा है और देखते ही डर जाओगे, पर जब आप इसको सॉल्व करने लगोगे ये सबसे आसान चीज़ लगेगी। अब हमने क्या देखा था कि सिर्फ टू थ्री सेवन एट हैं जिनका जो यूनिट डिजिट है वो इंटरचेंज हो रहे हैं, बाकी सबके सेम है। तो हमारे पास यहाँ पे फोर है तो यूनिट डिजिट यहाँ पे फोर ही आएगा। अब क्या करेंगे, जैसे हमने स्क्वायर रूट में दो डिजिट थोड़े छोड़े थे स्टेप टू में, हम क्यूब रूट में तीन डिजिट छोड़ेंगे, यानी कि फोर सिक्स फोर को हम इग्नोर कर देंगे, हमारे पास नंबर बचेगा वन फिफ्टी सेवन। सेम स्टेप अब हमने जो स्क्वायर रूट में किया था वैसे हम क्यूब रूट में करेंगे। एक ऐसा परफेक्ट क्यूब जो कि वन फिफ्टी सेवन से कम है और वन फिफ्टी सेवन के नियरेस्ट है। तो हम देखेंगे फोर का क्यूब होता है सिक्सटी फोर, ये तो काफ़ी कम लग रहा है। अब फाइव का देखते हैं, फाइव का होता है वन ट्वेंटी फाइव, हाँ इसके नियर है। और सिक्स का होता है टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन, तो टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन एक्सीड कर जाएगा। हम काम करेंगे वन ट्वेंटी फाइव पे जो कि है फाइव का क्यूब। तो अब आप स्टेप फोर में देख सकते हैं, आपने सिंपल फोर के आगे फाइव लिख दिया, तो under cube root of one five seven four six four is simply fifty four. कुछ एक्स्ट्रा स्टेप नहीं है, कुछ कंपैरिजन नहीं है, कुछ एक्स्ट्रा मल्टीप्लिकेशन नहीं है, बिल्कुल बेसिक और बिल्कुल ईजी।
अब ये रही हमारी लास्ट एग्जाम्पल और इसके बाद हमारा आज का जो डे टू के चारों टॉपिक्स है वो भी ख़त्म हो जाएंगे। तो हमें निकालना है cube root of four seven four five five two. Step one है, हम देखेंगे कि यूनिट डिजिट क्या है, टू है। मैंने बताया था टू थ्री सेवन एट में इंटरचेंज होंगे और ट्रिक भी बताई थी कि कैसे याद रखना है किसका कौन सा इंटरचेंज है। यहाँ पर टू है तो हम हमारा स्टेप वन आ जाएगा हमारे पास एट, ठीक है। अब हमारा स्टेप टू क्या होगा, <clears throat> हम लास्ट के तीन नंबर्स को इग्नोर कर देंगे, हमारे पास बचेगा फोर सेवेंटी फोर। अब हमने देखना है एक ऐसा परफेक्ट क्यूब जो कि फोर सेवेंटी फोर से कम है और फोर सेवेंटी फोर के नियरेस्ट है। फाइव का क्यूब आ गया हमारे पास वन ट्वेंटी फाइव, सिक्स का आ गया टू हंड्रेड सिक्सटीन, सेवन का आ गया थ्री फोर्टी थ्री, एट का आ गया फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। क्लियरली फाइव हंड्रेड ट्वेल्व फोर सेवेंटी फोर को एक्सीड कर रहा है तो हम सेवन के क्यूब पे फोकस करेंगे विच इज़ थ्री फोर्टी थ्री और हमारा आंसर आ जाएगा seven eight, seventy eight is the answer.
इसी के साथ हमारा SIMPLIFICATION का जो पार्ट टू है वो ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.